Good morning, बच्चों कैसे हैं? आज हम पढ़ेंगे हिंदी सुलब रीडर कक्षा 3, ठीक है? 3 में आज हम पढ़ेंगे लेसन 1 तारा अब आप सोच रहे होगे कि आपने ये सब क्यों छोड़ दिया तीचर ये आपको सब मैंने पढ़ा दिया है ये आपको खुदी रीडिंग करना पढ़ेगा लेकिन इसका मैं एक अलग आपको वीडियो बना के भेजू लिपाग में इसमें अक्षर जोड़ो करके शब्द बनाए गया है सब अक्षरो को जोड़ जोड़ के शब्द बनाया गया है ये मैं आपको वाटसप करूँगे आज हम पढ़ेंगे तारा ठीक है तो सब ओपन करूँगो पेश नंबर 20 तू जीरो तारा सब ने ओपन किया तारा कौन है भाई इसमें ये वाले तारा नहीं दूसरे वाले तारा देखो तारा का नाम उसके दादा जी ने बड़े प्यार से रखा था तारा कौन है ये लड़की है और ये उसके दादा जी ने दादा जी ने उसका नाम बहुत प्यार से रखा था वो आकाश में तारे के समान सुंदर थी वो दादा की लाड़ी थी जो तारा थी वो बहुत सुन्दर थी और दादा की बहुत लाड़ी प्यारी थी जैसे आप लोग अपने घर में दादा लोगों के दादिक लोगों के बहुत प्यारे हो तो नहीं जैसे ही वह अपने छोटे भाई आकाश को बहुत चाहती थी आकाश प्यारा लेकिन नटख़ट था उसका भाई कौन है ये छोटा आकाश जो बहुत नटख़ट है शैतान है एक बार तारा और आकाश बाग में गए बाग में माली नहीं था आकाश ने बाग में रखा हुआ माली का छाड़ा छाड़ के पीछे चिपा दिया और साथ आठ आम तोड़ लिये और माली का जो चाड़ उसको छाड़ यानी पेड के पीछे छिपा दिया माली को आता देख आकाश भार में लगा लेकिन तारा ने माली से माफी माली और आकाश से आम लेकर माली को लोटा दिये जो तारा थी वो बहुत अच्छी थी उसने माली को आता देखकर माली को जो आम थे वो अपने भाई आकाट से लेकर उसे वापस दिये और कहा कि मुझे माफ करिये मेरे भाई को भी माफ करिये कि हमने तोड़े उनका छाता भी वापस कर दिया आकाश ने जो माली का चाता ज़ाड के पीछी चुपाया था उसकी बेहन तारा ने उनको माली को वापस कर दिया माली ने तारा की प्रसंचा की प्रसंचा मतलब तारी की तारा ने आकाश को समझाया की किसी को तंग करना अच्छी बात नहीं है जो उसकी बेहन तारा है उसने भाई को समझाया कि किसी को तंग नहीं करना चाहिए अगर आप किसी को तंग करें तो परिशान हो जाएगा फिर आपको पिटाई करेंगा इसने किसी को तंग नहीं करना चाहिए टीचरों को भी नहीं अब नेक्स्ट पेज में आप देही शब्द अर्थ दिये हुए है यह आप अपने शब्द पढ़िए और लिखिएगा सारा यह देखी यहाँ पे लिखे है दादा, दादा कौन है? दादा आपके पिता जी के पिता जी जो आपके पापा है उनके पिता जी को दादा बोलते हैं दादी पिता जी की मा को दादी बोलते हैं चाचा पिता जी के भाई को बुआ पिता जी की पहन को नाना मा की अम्मा लिखा इसमें मैं आपको इज़ी शब्त मतारे आपकी जो मा है उनके फिता जी को नाना बोलते हैं नानी आपकी ममी की ममी को नानी बोलते हैं मामा ममी के भाई को मामा बोलते हैं और मौसी ममी की बेहन को मौसी बोलते हैं और यह नीचे आपका व्याकरण दिया है, यह मैं आपको बात में समझाऊंगी, Easy way में संग्या है, संग्या क्या है, किसी वैक्ती, वस्तूस, थान, भाव या प्रदात के नाम को संग्या कहते है, यह आपका grammar है यह मैं आपको next वीडियो में बता के पूरा आप समझाओं ली ही है यह आपने lesson पढ़ लिया अभी आपको homework क्या करना है homework में आपको मैंने 12 खड़ी थी वो आपने शायद आधी लिख के मुझे भेजी है बचोने तो भेजी भी नहीं है अभी आप next क्या करने वाले हो अभी आप next में क्या करोगे एक से लेके 10 तक हिली में मुझे लिख कर बेजो कैसे बेजोगे आपको लिखना तो आता है वैसे अच्छे से लेकिन नहीं भी आता है तो यहां पर लिखा ना एक दो तीन चार पांच चे साथ आठ नो दस पी जगे लिखा है 0 तो आपको यहां पे 10 लिखना है दस कैसे लिखते हैं? द और स दस फिक है? यह आप मुझे एक से लेके दस तक किंटी लिखके WhatsApp पे 5 टाइमस लिखकर भेजो एक से लेके दस तक फिक है? मैंने नेक्स्ट यर भी आपको second class में यह पढ़ाया है एक से लेके दस तक तो आपको आता ही है